हाय फ्रेंड्स, आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube dot com slash Hindi tech tuts type करके यहाँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करोगे तो हर दिन मैं जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट्स लाता हूँ ना, वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आजकल देखिए हमारे चैनल पर, यानी मेरे चैनल और एक चार फ्रेंड्स के चैनल मिलाकर एक गिव अवे प्लान किए हैं, ठीक है। उसमें देखिए जो पहला प्राइज़ है ना, वो आपको नोट थ्री है, Xiaomi Note 3 है। इसको आप जीतना चाहते हो तो देखिए आपको पिछले वीडियो में मैंने प्रोसीजर बताया था, सेम उसी तरह आप अपना ईमेल एड्रेस डालिए और ये सारे चैनल्स पर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको देखिए सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे और ये पाँच मिनट के लिए आपको देखिए मोबाइल मिल सकता है, ठीक है। सेकंड प्राइस टैब है, थर्ड प्राइस वी आर सेट है, ठीक है। तो आप इस मौके को मत गंवाइए, सीधा आप देखिए यहाँ नीचे लिंक डालकर अपना ईमेल एड्रेस डालकर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो बहुत आसान है, सिर्फ पाँच मिनट लगे। फ्रेंड्स, कैशलेस ट्रांजैक्शंस के लिए देखिए कल एक नया ऐप लॉन्च हुआ था ना, bhim. bhim यानी छोटा bheem नहीं है, ये दूसरा bheem है। देखिए आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो ऑलरेडी मैंने डाउनलोड कर चुका हूँ। करने के बाद देखिए इस तरह का एक स्क्रीन आता है आपके पास। देखिए आपका मोबाइल 5.1 से ज़्यादा वर्जन का होना चाहिए, ठीक है। और देखिए इसमें क्या होना चाहिए, देखिए आप इसमें आ, जो मोबाइल का सिम है ना, वो प्राइमरी सिम होना चाहिए। प्राइमरी सिम यानी देखिए आप आजकल आपके पास जियो सिम हो तो आप क्या कर रहे हो, उसको पहले सिम पर डाल रहे हो, इस तरह नहीं होना चाहिए। इसमें देखिए आपको आपका जो सिम है ना, वो पहले स्लॉट पर डालना चाहिए। कौन सा सिम, जो आपके बैंक पर रजिस्टर्ड होता है ना, उस नंबर का सिम पहले सिम पर डालिए, तब जाकर आपको ये काम करेगा, वरना नहीं काम करेगा, ठीक है। तो वो नंबर भी आपके बैंक पर रजिस्टर होना चाहिए। बाद में देखिए यहाँ नेक्स्ट बटन प्रेस करिए। प्रेस करते ही देखिए आपको अलो पूछेगा। अलो पूछते ही आपको ये नेक्स्ट स्क्रीन पर लेकर जाएगा। नेक्स्ट स्क्रीन पर आने के बाद आपके वो ये एक कोड पूछेगा, ठीक है। तो आप जो चाहे वो मर्जी आपका कोड लगा सकते हो, ठीक है। यानी एंटर करने के लिए अगर आप अपने मोबाइल को रीसेट या फॉर्मेट या कुछ करते हो ना, तो दोबारा से लॉगिन होने के लिए ये आपको एक कोड पूछेगा, ठीक है। तो आपको कंपलसरी एक कोड लगाना है। जैसे देखिए आप पहले आपका मोबाइल वेरीफाई हो जाते हैं, देखिए मोबाइल वेरीफाइड इस तरह ऑप्शन आ जाएगा। आपको देखिए एक पासकोड पूछ रहा है, मैंने बताया था ना, आप कोई भी एक चार नंबर का पासकोड लगा लीजिए, ठीक है। तो देखिए मैं कुछ भी लगा देता हूँ और दोबारा से पूछ रहा है, दोबारा से भी दे देता हूँ और दोबारा से ओके बटन प्रेस करता हूँ। प्रेस करते ही देखिए यहाँ जो कुछ जितने भी बैंक्स हैं ना, उन सारों की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो आपको इसमें से कौन सा बैंक चाहिए वो बैंक सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे देखिए मैं यहाँ एस बी आई को सेलेक्ट करता हूँ। एस बी आई को टैप करते ही देखिए यहाँ मेरे पास एक एरर मैसेज आ चुका है, अकाउंट डज not, क्योंकि देखिए इस पर मेरा बैंक अकाउंट नहीं था, इसलिए मैं आंध्रा बैंक प्रेस करता हूँ। बैंक अकाउंट यानी मेरा मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं था, आंध्रा बैंक पर है, ठीक है। तो देखिए मेरा आंध्रा बैंक के डिटेल्स आ चुके हैं। यहाँ टैप करता हूँ, टैप करते ही दूसरे स्क्रीन पर आ जाएगा। यहाँ आपको और यूपीआई पिन सेट करना है, ठीक है। तो ये मस्ट है, ठीक है। तो यहाँ एक यूपीआई पिन है ना, उसको प्रेस करिए। उसको प्रेस करते ही आपको एक यूपीआई पिन सेट करने के लिए कहेगा, ठीक है। तो उससे पहले आपको देखिए यहाँ आपके जो एटीएम कार्ड होता है ना, यानी एक आपका डेबिट कार्ड, उस डेबिट कार्ड के लास्ट के छः लेटर्स होते हैं ना, वो छः लेटर्स को आपको यहाँ प्रेस करना है। उस पर आपको देखिए सामने आगे बड़ा नंबर दिखता है ना, उस पर देखिए छः लेटर्स, लास्ट के छः लेटर्स डाल दीजिए। जैसे देखिए मैं कुछ भी डाल चुका हूँ यहाँ। बाद में देखिए आपको यहाँ आपका एक्सपायरी डेट डालकर ओके बटन प्रेस करना है। आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद देखिए यहाँ आपको करना क्या होगा, ओटीपी डालने के बाद यहाँ देखिए सेट यूपीआई पिन आ रहा है, ठीक है। तो ये यूपीआई पिन जो है आपकी मर्जी, पर इसको आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि देखिए ये यूपीआई पिन के ज़रिए ही आप ट्रांजैक्शंस कर सकते हो, ठीक है। तो कंपलसरी आप अपने जो यूपीआई पिन दिया था ना उसको याद रखिए, आपको दो बार पूछेगा, दो बार डाल दीजिए, ठीक है। तो मैं देखिए बैक आकर दोबारा से पासकोड डालकर एंटर कर रहा हूँ। एंटर करने के बाद देखिए यहाँ सेंड ऑप्शन दिख रहा है ना, आप सेंड बटन पर प्रेस करके मनी सेंड कर सकते हो, रिक्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं सेंड प्रेस करता हूँ। आप जिसको भी अमाउंट भेजना चाहते हो ना उनका मोबाइल नंबर यहाँ डाल दीजिए, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ एक अपना एक मोबाइल नंबर डाल दे रहा हूँ, ठीक है। डालने के बाद देखिए यहाँ वेरीफाई का बटन है ना, उसको प्रेस करते ही आ, वो मोबाइल नंबर के सारे डिटेल्स आ जाएंगे। आप कितना अमाउंट भेजना चाहते हो, जैसे देखिए मैं यहाँ एक दो रुपये डालता हूँ। डालने के बाद यहाँ पे का बटन है ना, पे के बटन को प्रेस करते ही ये आपको अगले स्क्रीन पर लेकर जाएगा। अगले स्क्रीन पर देखिए आपको यहाँ से आपका एम पिन पूछेगा, यूपीआई पिन पूछेगा। ये यूपीआई पिन कहाँ से आएगा, आप पहले बनाए थे ना आपकी मर्जी का यूपीआई पिन, ठीक है। तो आप यहाँ डाल सकते हो। डालने के बाद देखिए आपका अमाउंट पे हो जाएगा, सीधा बैंक पर चला जाएगा, बीच पे किस पर भी नहीं जाएगा, ठीक है। देखिए आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हो, रिक्वेस्ट प्रेस करके आप किसके पास से पैसे मांगना चाहते हो, ठीक है, तो उन लोगों का मोबाइल नंबर डाल दीजिए, ठीक है। तो डाल के यहाँ वो वेरीफाई बटन प्रेस करते ही ये आपको अगले स्क्रीन पर लेकर जाएगा। ले, आप कितना अमाउंट उनसे मांगना चाहते हो डालकर रिक्वेस्ट प्रेस करते ही उनके पास एक मैसेज चला जाएगा, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ से बाहर आ जाता हूँ। बाहर आने के बाद देखिए आप क्यूआर कोड भी बना सकते हो। देखिए स्कैन एंड पे, इसको प्रेस करते ही देखिए आपको क्यूआर कोड पूछेगा। आप किसी दुकान पर जाते हो वहाँ क्यूआर कोड दिखता है तो स्कैन कर सकते हो, या आपका खुद का बनाना चाहते हो तो देखिए ऊपर थ्री डॉट्स है ना, इसको प्रेस करिए, जनरेट क्यूआर कोड प्रेस करिए और यहाँ जितना अमाउंट आप क्यूआर कोड बनाना चाहते हो उतना अमाउंट का डाल दीजिए। जैसे ट्वेंटी डालकर मैं यहाँ जनरेट प्रेस करते ही यहाँ एक क्यूआर कोड हो जाएगा। इसको प्रिंट निकाल कर आप अपने दुकान के आगे लगा सकते हो, कोई भी आकर स्कैन करता है तो वो ट्वेंटी रुपीज़ ऑटोमेटिक स्कैन हो जाएंगे और ट्रांजैक्शंस भी देख सकते हो, ठीक है। और देखिए आप प्रोफाइल और देखिए यहाँ बैंक अकाउंट है, इसको प्रेस करते ही आपके बैंक अकाउंट डिटेल दिख जाएंगे। आप अपने यूपीआई पिन को रीसेट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो और बैलेंस भी देख सकते हो यहाँ से, ठीक है। तो देखिए आप अगर बैंक चेंज करना चाहते हो, यानी देखिए आप मैं यहाँ देखिए आंध्रा बैंक लगा चुका हूँ, अगर आपका एक्सिस बैंक है और भी आपको दो दो तीन अकाउंट है तो आप उसको भी चेंज कर सकते हो। उसके लिए देखिए यहाँ ऊपर थ्री डॉट्स है ना, आप पहले यहाँ टैप करिए आंध्रा बैंक पर ऊपर टैप करने के बाद देखिए यहाँ ऊपर तीन डॉट्स है ना, इसको प्रेस करिए। उसको प्रेस करने के बाद देखिए आपके पास यहाँ बहुत सारे बैंक के डिटेल्स आ जाएंगे, यानी बहुत सारे बैंक दोबारा से आ जाएंगे। उसमें से कौन सा भी एक बैंक सेलेक्ट कर सकते हो। चेंज बैंक प्रेस करके यहाँ प्रोसीड प्रेस करते ही बैंक आ जाएंगे, उसमें से सेम प्रोसीजर आप दोबारा से दोहरा सकते हो।
तो देखिए, अगर आप पेटीएम का इस्तेमाल करते हो ना तो पेटीएम से क्या होगा, आपका मनी पहले आप सेंड करोगे तो वो पेटीएम के पास जाएगा, पेटीएम से दोबारा से बैंक को ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। पर इसमें ऐसा नहीं है, इसमें सीधा आपके बैंक पर चला जाएगा। आप उनका मोबाइल नंबर डालो जिसको भेजना है और वहाँ अमाउंट डालो, सेंड कर दो, ठीक है। आ, और देखिए कुछ छोटे-छोटे बातें ध्यान में रखिए। आपका जो मोबाइल का सिम है ना वो पहले स्लॉट पे होना चाहिए, ठीक है, और आ, इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। ये सब अगर आपके ध्यान में है तो देखिए आप आसानी से रजिस्टर हो सकते हो। रजिस्टर होने के बाद आ, आसानी से ट्रांजैक्शन भी कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल स्टार्टिंग स्टेज पर है ना, थोड़े-थोड़े प्रॉब्लम्स तो आ रहे हैं, बाद में बाद में ठीक हो जाएगा। आपको भी पहली बार कुछ दिक्कतें आ सकती है, अगर आप एक से दो बार कर लोगे ना छोटा-छोटा अमाउंट डालकर, तो आप भी कैशलेस ट्रांजैक्शन आसानी से कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको और भी कुछ डाउट्स है तो नीचे कमेंट में लिख सकते हो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन प्रेस करिए, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना मत भूलिए। Thank you.